How to fix OTP not receiving in Bandhan bank account. दोस्तों, यदि आप जो है अपने आपके पास Bandhan Bank का अकाउंट है और आप कुछ ट्रांजैक्शन कर रहे हो, चाहे वो credit card, debit card, net banking या मोबाइल बैंकिंग किसी में भी हो, और आपको ओटीपी रिसीव्ड नहीं हो रहा है, तो ये केस में आपको क्या करना है, कौन सा सेटिंग करना है ताकि आपके मोबाइल में ओटीपी आ जाए। तो इस वीडियो में यही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिएगा। साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर देना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं आपको चार सॉल्यूशन बताऊंगा, ठीक है, और चार के चार आपको फॉलो करना होगा, वरना आप ओटीपी रिसीव्ड नहीं कर पाएंगे। देखिए सबसे पहला हम देख लेते हैं, यहाँ पे चलिए, सबसे पहला तो हमें जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे चले जाइएगा दोस्तों, उसके बाद में स्क्रॉल डाउन नीचे कीजिएगा और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन मैनेजर शो करेगा, जो भी आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ देर वेट कर लेना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है आपका मोबाइल का, यहाँ पे ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको मैसेजेस ढूंढना है। जो मैसेजेस यहाँ पे आ चुका है इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है परमिशन पे। परमिशन पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे जो ये तीन परमिशन है, ये तीन परमिशन जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, फ़ोन हो गया आपका, एसएमएस हो गया और ये स्टोरेज हो गया, ये सारा अलाउ कर देना है, ठीक है। ये अलाउ करना है। उसके बाद में आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में दोस्तों फिर से एप्लीकेशन में जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपका जो मोबाइल बैंकिंग का एप्लीकेशन है तो आपको ये सेटिंग करना होगा, नहीं है तब कोई दिक्कत नहीं है, आगे रुकते रहेगा और भी दो सेटिंग आपको करना है, ठीक है। आप चलाते हैं तो आपको करना है, ठीक है। चलिए अभी Bandhan Bank का हमारे पास यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे Bandhan Bank का, यहाँ पे हमारा Bandhan Bank का जो एप्लीकेशन का एग्जैक्ट नाम क्या है, एम बंधन, ठीक है। एम बंधन से आता है, तो चलिए हम देख लेते हैं एम से, यहाँ पे आ गया है एम बंधन मिल चुका है, इसे आपको खोल लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे स्टोरेज यूसेज पे जाना है एक बार और क्लियर कैशी कर देना है, बैक आना है, उसके बाद में परमिशन पे जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको ये परमिशन अलाउ कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आप जो है अपना एप्लीकेशन के रिगार्डिंग या फिर आपको ओटीपी नहीं मिल रहा था, वो 99% आपका Problem Solved हो जाएगा, ठीक है। यदि फिर भी आपको नहीं होता है तब लास्ट आपका उपाय ये है कि आप अपने बैंक का टोल फ्री नंबर में कॉल करके कस्टमर केयर से बात कीजिए, उन्हें बताइए आप ओटीपी रिसीव नहीं कर सकते, कभी-कभी उनके तरफ से टेक्निकल इशू होने की वजह से नहीं होता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों एक छोटा सा वीडियो। Thanks for watching.